नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं दूध में छुहारा डाल करके खाने के फ़ायदों के बारे में। इससे पंद्रह रोग जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। खजूर आपने ज़रूर खाया होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि छुहारे की बात बोलकर मैं खजूर के बारे में क्यों बोल रहा हूँ। आपको बता दें कि खजूर और छुहारे दोनों एक ही जाति के हैं, मतलब खजूर से ही छुहारे बनते हैं। जितना खजूर खाने से शरीर को फ़ायदे मिलते हैं, उतना ही छुहारे खाने से फ़ायदा मिलता है। वहीं जब छुहारे को दूध में मिला करके खाया जाता है तो लाभ दुगना बढ़ जाता है। आज हम लोग जानेंगे कि दूध में छुहारे उबाल करके खाने से कौन से रोग जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। छुहारा एक मेवा है जिसे खजूर को सुखाकर बनाया जाता है। छुहारा खाने के कई फायदे हैं। इसमें विटामिन, आयरन, कैल्शियम, जिंक और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। छुहारा को आपने मज़े के साथ तो खूब खाया होगा, पर क्या आपको पता है कि छुहारा आपके लिए कितना लाभकारी है? जी हाँ, जिस तरह से अंगूर को सुखा करके किशमिश प्राप्त होता है, उसी तरह से खजूर को सुखाने पर हम छुहारा प्राप्त करते हैं। ये खाने में मीठा और बेहद ही स्वादिष्ट होता है। कई सारे मायनों में छुहारा औषधि की तरह कार्य करता है। लगातार सात दिन तक छुहारा खाने से आपको इसके फायदे महसूस होने लगेंगे। आपका शरीर एक अलग ही ऊर्जा का अनुभव करेगा। छुहारे के अलग अलग इस्तेमाल से आपको कई तरह के फ़ायदे मिलते हैं, जो आज मैं आप सभी को इस वॉइस ओवर के माध्यम से बताने जा रहा हूँ। जी हाँ, दूध में छुहारे उबाल करके खाने के फ़ायदे सबसे पहले जानते हैं। ये दांत और हड्डियों को मजबूत करता है। दूध और छुहारे में कैल्शियम की मात्रा भरपूर होती है, जिससे रोज़ाना सुबह शाम अगर आप दो दो चम्मच इस मिश्रण का सेवन करते हैं तो दांत और हड्डियां आपकी मजबूत हो जाएंगी, आवाज़ साफ हो जाती है। जी हाँ, अगर आपकी आवाज़ में भारीपन या आवाज़ साफ नहीं निकलती है तो दूध में छुहारे उबाल करके उस दूध को ठंडा करके पिएं। दूध को पीने के बाद एक घंटे तक पानी नहीं पीना है आपको, इससे आवाज़ साफ होती है। लकवा में फ़ायदा करता है ये। लकवा के रोगियों को रोज़ाना दूध में छुहारे उबाल करके सुबह और शाम दो दो चम्मच सेवन कराना चाहिए, इससे उन्हें फ़ायदा मिलता है, ताकत बढ़ाती है ये। जी हाँ, अगर आप दुबले पतले या कमज़ोर शरीर वाले हैं तो रोज़ाना इस मिश्रण का सेवन जरूर करें। इस मिश्रण का सेवन सुबह शाम और रात को करें और भोजन समय पर करें। इससे आपके शरीर से कमजोरी दूर होकर के शरीर ताकतवर बन जाएगा। इसके अलावा बवासीर की समस्या से ये निजात दिलाता है। रोजाना सुबह शाम तीन छुहारे दूध में उबाल करके खाने से बवासीर की समस्या से आराम मिलता है। कब्ज से भी ये छुटकारा दिलाता है। छुहारे का इस्तेमाल कब्ज से संबंधित बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है। छुहारे का इस्तेमाल कब्ज में राहत देता है। सुबह शाम दो छुहारे चबा करके खाएं और फिर गुनगुना पानी पी लें। ऐसा करने से कब्ज दूर होता है। कमजोरी दूर करने के लिए आप छुहारे का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपके शरीर में कमजोरी हो गई है तो उससे भी छुहारा आपको छुटकारा दिला सकता है। इसके लिए आपको आधा लीटर दूध में पाँच छुहारे बीज निकाल करके डाल लेने हैं और इसे गर्म करना है। जब दूध 300 मिलीलीटर रह जाए तब इसे निकालकर मिश्री डालकर पीना है। इसका लगातार सेवन करने से कमजोरी दूर हो जाती है। पेशाब से संबंधित समस्याओं में भी ये बेहद ही गुणकारी सिद्ध होता है। जिन लोगों को पेशाब की समस्या होती है उनके लिए छुहारा बेहद फायदेमंद साबित होता है। आपको दो छुहारे ऐसे ही रोज खा लेना है, इससे आपको पेशाब से संबंधित समस्याओं में आराम मिलेगा। हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने के लिए मैंने आप सभी को बताया, क्योंकि इसमें कैल्शियम होता है, इसलिए ये आपकी हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है और ये शारीरिक दुर्बलता को कम करके वजन को बढ़ाता है। जो लोग तंदुरुस्त और मोटा होना चाहते हैं उनके लिए छुहारा बेहद फायदेमंद हो सकता है। आपको अपने खान पान में चार छुहारों को शामिल करना होगा। इससे आपके पाचन तंत्र में सुधार होगा, जिससे आपका खाना बेहतर ढंग से हजम होगा। इसके इस्तेमाल का असर आपको सात दिनों में ही दिखने लगेगा। रात में छुहारे को दूध के साथ उबाल लेना है। सोने से पहले इसको चबा करके खाना है। इसको लगातार खाने से शारीरिक दुर्बलता दूर होती है और शरीर को मजबूती मिलती है। दमा रोग में भी ये बेहद गुणकारी है। सुबह शाम छुहारा खाने से दमा रोग से निजात पाई जा सकती है। घाव अगर किसी को हो गया है, जी हाँ, अगर शरीर पर कहीं भी घाव हो गया है तो छुहारे की गुठली को घिसकर इस पर लगाइए, घाव भर जाएगा। खून की कमी को दूर करने के लिए भी छुहारे का प्रयोग आप कर सकते हैं। रोजाना छुहारा खाने से शरीर में खून बढ़ने लगता है। अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो छुहारा जरूर खाना चाहिए। और ये कैल्शियम का खजाना होता है। छुहारे में कैल्शियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है। आपको नियमित रूप से इसका सेवन करना चाहिए, इससे आपकी हड्डियां मजबूत रहेंगी। शुगर को ये कंट्रोल करता है। जी हाँ, छुहारे में उसकी गुठली निकाल करके उसे दिन में आठ से दस बार चूसिए, इससे शुगर के रोगी को बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। शुगर के लोगों को अगर मीठा खाने की इच्छा करे तो ये सबसे अच्छा उपाय है कि आप छुहारा खाइए। जी हाँ दोस्तों, छुहारा बहुत ही गुणकारी औषधि है। इसके प्रयोग से आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।